तो गाइज इसी बात पे अब मेरा रेंट सुन लो जो मैं Vancouver में जो इस रूम के लिए मैं दे रही हूँ। Hey guys, welcome back. आज मेरा मूविंग डे है। मैं अभी बर्नबी रह रही हूँ एंड अब नेक्स्ट जो मेरा मूविंग लोकेशन है वो है मेरी Vancouver. सो ये मेरा जो करंट घर है जहाँ पे मैं रह रही हूँ एक महीने के लिए वो है। ये किचन है, ये वॉशरूम है, ये मेरा रूम था जहाँ पे मैं रह रही थी, तो अभी मैंने खाली वाली कर दिया है एंड अब यहाँ से निकलने का टाइम आ गया है। अभी अविनाश को भी लास्ट गुड बाय बोलना है। आज ये मेरे लिए खाना बना रही हैं, तो वन लास्ट टाइम उनके साथ भी खाना वाना खा के एंड निकलती हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं उनसे नहीं मिलूँगी, मिलूँगी उनसे भी, क्योंकि she is very sweetest person. उनको भी हार्ड गुड बाय बोलती हूँ। बस ये खाना वाना खा के निकल रहे हैं। ये मेरा सामान है, बस अब कैब आ रही है एंड कैब में निकलते हैं। होप सो अच्छी कैब आ जाए जिसमें मेरा सारा सामान आ जाए।
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mr. Whip Whip.
Entrance gate, ये हमारा प्यारा सा गार्डन है। यहाँ पे लैंडलॉर्ड्स रहते हैं हमारे एंड ये हमारा लॉन्ड्री एरिया है, तो हम यहाँ पे लॉन्ड्री इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ से मेन हमारा रूम स्टार्ट होता है। Home tour, yeah so this is the main hall. ये अभी थोड़ा सामान मेरा है, प्लस जो यहाँ पे जा रही हैं यहाँ से उनका सामान मिक्स्ड है, वो इंडिया जा रही हैं, तो ये उनका सामान मिक्स्ड है हम सबका, इसलिए थोड़ा फैला हुआ लग रहा है। जब मैं थोड़ा सॉर्ट कर लूँगी तब ये थोड़ा ठीक लगेगा। ये किचन है, refrigerator, dish washer, this is dish washer. यहाँ सबके अलग अलग कबर्ड्स बने हुए हैं, तो हम अपना सामान यहाँ रख सकते हैं। यहाँ पे जो है वहाँ पे एक लड़की रहती है, तो प्राइवेसी को कंसीडर करते हुए मैं वो रूम रिकॉर्ड नहीं कर रही। वहाँ पे मेरी न्यू फ्रेंड श्रुति रहेगी। ये वॉशरूम है, ये मैं हूँ। यहाँ पे भी कोई रहता है। ये रूम सबसे बड़ा है एंड इनका इस वाले रूम में इनका पर्सनल बाथरूम है एंड हम तीन लड़कियाँ ये वाला वॉशरूम जो है वो शेयर करेंगी। अब मेन करते हैं मेरा room. So this is my room. Tada!
तो ये मेरा बेड है, ये अभी थोड़ा मैं डेकोरेट करूँगी तो अच्छा लगेगा। एंड अलमारी भी है यहाँ पे जो मेरे को सबसे ज़्यादा चाहिए होती है। एंड ये थोड़ा मेरा इतना प्यारा व्यू है यहाँ का। ओ my God, कितना प्यारा है।
You said never let me go. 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 You said never let me.
So guys after 2 hours ये थोड़ा सा सेटअप हुआ है। एंड ये मेरी टेबल चेयर, ये टेडीज़ वगैरह अभी जो रहते हैं उनका थोड़ा बहुत सामान है, तो ये जब थोड़ा चला जाएगा मैं इस घर को पूरा अपने रूम को डेकोरेट करने वाली हूँ। तो this is not the final look but for now it's a final look. हालत थोड़ी बुरी सी हो चुकी है मेरी गाइज़, अब थोड़ी सी बातें कर लेते हैं। तो गाइज़ मेरी शक्ल को इग्नोर करना क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थक चुकी हूँ एंड अभी मैंने बहुत सारा सामान इधर उधर करा है। तो गाइज़ अब बात करते हैं कि मेरे साथ एक्चुअली हुआ क्या था, मैं अब आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो हुआ क्या था कि I used to live in Delta, तो वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम हो गई थी एंड मेरे साथ वालों ने मूव करना था, उनको घर मिल गया था and all of the sudden मेरे को घर ढूंढना पड़ा। तो क्या हुआ था कि ये जून 1 की बात है, तो मैंने 5 से 6 दिन में मैंने घर ढूंढा फटाफट से और वो मुझे मिला Vancouver में, क्योंकि मेरा काम एंड मेरा कॉलेज भी यहीं है। तो I thought कि मैं यहीं पे instead of travelling for 4 hours per day तो मैं यहीं पे मूव कर जाती हूँ। कि मैं थोड़ा रेंट थोड़ा ज़्यादा दे रही हूँ, पहले वो मैं देती थी 560 फॉर पर्सनल रूम और वो भी डेल्टा था, क्योंकि वही है जितना तुम Vancouver से पीछे पीछे जाओगे उतना तुम्हें थोड़ा सस्ता मिल जाएगा। तो अब I thought कि क्यों ना मैं आसपास घर देख लूँ एंड मैं अपने किराए में वो पैसे इन्वेस्ट करके एंड थोड़ा मैं पीसफुल थोड़ा जी लूँ। तो फाइनली मेरे को एक घर मिला था, वो भी ये वाला घर मिला मेरे को। मैंने बहुत रिग्रेसिवली मैंने सर्च करा था उस टाइम, मेरा बहुत सीरियसली दिमाग ख़राब हो गया था कि मेरे को मूव करना था एंड सिर्फ 2-3 दिन थे एंड तब मेरे फाइनल्स भी चल रहे थे एंड बहुत सारी चीज़ें इकट्ठे आ गई थी, काम में भी थोड़ा मेरा ऐसे ही चल रहा था। तो I was so frustrated, so depressed, so stressed, तो मैं आपको बता नहीं सकती कि कितना ज़्यादा हार्ड टाइम था मेरे लिए, बट स्टिल निकाल लिया मैंने वो टाइम। सबसे ज़्यादा वो होम सिकनेस वाली फीलिंग हो रही थी उस टाइम पे, क्योंकि I thought कि यहाँ पे यार अगर मम्मी पापा होते या मेरे दोस्त होते तो शायद मुझे नहीं इतना स्ट्रगल करने की ज़रूरत पड़ती। एंड सबसे बड़ी बात, अकेले मूविंग करनी थी, अकेले। मैंने बहुत लोगों की हेल्प मांगी एंड बहुत मतलब लास्ट में किसी ने नहीं इतना वो करा, बट स्टिल it's fine.
When you have money you can do anything. तो I hired someone, तो उसने मेरी मूविंग में हेल्प कराई है, बट ठीक है, लकीली हो गया था। अब प्रॉब्लम कहाँ हुई थी? प्रॉब्लम ये हुई थी कि जो मुझे ये वाला घर मिला था वो मुझे मिला है अगस्त 1 से। तो अब मेरे पे ये दिक्कत आ गई थी कि यार अब मैं 1.5 महीने के लिए कहाँ पे जाऊँगी, क्योंकि 15 जून को हमें खाली करना था घर। फिर अब मेरे पास 1.5 महीने के लिए कोई जगह नहीं थी जाने को। मैंने काफ़ी लोगों को अप्रोच भी करा था एंड हेल्प करने के लिए, बट जब तुम्हें नीड होती है तुम्हारी हेल्प के लिए कोई अवेलेबल नहीं होता। एंड उस टाइम पे मैं भी बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो रखी थी एंड मेरा किसी से भी बात करने का मन नहीं कर रहा था। एंड मैंने इसीलिए वीडियो भी थोड़े टाइम पे स्टॉप कर दी थी क्योंकि I was mentally so stressed. And ये चीज़ आप लोग भी फेस कर सकते हो, it's just that you have to be strong guys. मैं चाहती तो मैं भी गिव अप कर सकती थी, बट I choose कि ठीक है तुम करो, आगे मूव ऑन करो, क्योंकि ये जस्ट एक फेज़ होता है। लेकिन अब जो फेज़ है वो मेरा इतना ऑसम है, इतना ऑसम है। So everything have a reason. अगर तुम्हारे साथ कोई चीज़ गलत हो रही है तो उससे ये मत सोचो कि यार ये कितना गलत हो रहा है, उससे सोचो everything have a reason behind that. तो यही माइंडसेट लेके I thought कि ठीक है ये टाइम बस मैं फेज़ निकालना है मुझे, इसके बाद आने वाला जो टाइम है वो मेरा काफ़ी अच्छा होने वाला है। तो वैसे ये एक होप लेके मैं निकल ली थी उस घर से। एंड उसके बाद 15 डेज़ के लिए मैं अपनी कलीग के घर रही थी, तो और वो सरी में थी। Then उसके बाद मैं मूव करी थी बर्नबी इस्कॉन टेम्पल। तो मानोगे नहीं, उस टाइम लिटरली मैं खाना वाना सब मेरे पे ऐसे लाने पड़ गए थे कि मैं क्या कहूँ। तो मैं गुरुद्वारे में जाके अपना ब्रेकफास्ट डिनर सब करती थी, बाहर से खाती थी। खाने का मन भी नहीं करता था, बनाने का भी मन नहीं करता था, तो उस टाइम पे मैं गुरुद्वारे में जाके खाती थी, which is also a good thing. मैं फ्रेंड के सिस्टर की सिस्टर की फ्रेंड, ये वाला कनेक्शन इंडिया से निकला, स्टिल यहाँ के लोगों ने नहीं हेल्प करी थी। एंड अब एक महीने के लिए मैं वहाँ पे रही थी फिर, बट लकीली मेरे को एक महीने के लिए मेरे को था बस यार कहीं भी मिल जाए, बस घर मिल जाए, मेरे को सड़कों पे नहीं रहना। तो अब मैं वहाँ पे रह रही थी एंड वहाँ पे मेरे बहुत अच्छे कनेक्शंस बने हैं। अब मैं रह रही हूँ Vancouver में। तो गाइज इसी बात पे अब मेरा रेंट सुन लो, जो मैं Vancouver में जो इस रूम के लिए मैं दे रही हूँ तो वो है $750 पर मंथ। एंड इसमें मेरा लॉन्ड्री भी इंक्लूडेड है। ये पर्सनल रूम है एंड मैं अभी डाउनटाउन में रह रही हूँ, तो मैनेज कर रही हूँ। मैं भी तो स्टूडेंट ही हूँ एंड मैं भी तो जॉब्स ही कर रही हूँ, तुम सबकी तरह मैं भी स्ट्रगल कर रही हूँ। ऐसा थोड़ी मैं रोते रह जाऊँ कि भाई मेरी जॉब नहीं है एंड इतना महंगा है, भाई मैं भी कर रही हूँ। Really it's very very important कि आप पॉजिटिव माइंडसेट के साथ रहो। नेगेटिव होना बहुत ईजी है, पॉजिटिव रहना और चीज़ें करना it's very very difficult. Stay strong. And मेरे साथ भी बहुत डिफ़िकल्टीज आई हैं, ऐसा नहीं है कि मेरे लिए मेरे को किसी ने ट्रैक बना के दे दिया और मैं फॉलो करती रही उसको, ऐसा नहीं है। बहुत अप्स एंड डाउन्स आए हैं, तुम इमेजिन भी नहीं कर सकते कितना मेंटली एग्जॉस्ट होता है वो। एंड Especially when you have no one here. If you have any doubts, just comment. Please like, share and subscribe. And once again, thank you so much for watching and thank you so much इतना प्यार देने के लिए। मैं बहुत ज़्यादा थक गई हूँ तो अब मैं रेस्ट करने जा रही हूँ एंड मेरे असाइनमेंट्स वगैरह भी हैं, तो बाय।